देश की सबसे बड़ी बहस का नमस्कार, मैं हूँ amish devgan. आज का aar paar बेहद जोरदार होने वाला है, क्योंकि अभी अभी एक बहुत बड़ी खबर आई है जिसे लेकर कांग्रेस और बीजेपी में बहुत बड़ा घमासान तय है। कांग्रेस के कद्दावर नेता अशोक गहलोत ने राजस्थान की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया को लेकर बेहद आपत्तिजनक बयान दे दिया है। यह पूरा बयान बस हम कुछ देर में आपको सुनवाएँगे, लेकिन आज मध्य प्रदेश का जनादेश ईवीएम में कैद हो गया और कांग्रेस आज भी ईवीएम पे सवाल उठाने से नहीं चूकी। दिग्विजय सिंह कह रहे हैं कि कांग्रेस के पक्ष में वाले पोलिंग बूथ पर ईवीएम खराब हो रही है, तो उधर योगी आदित्यनाथ ने भी बजरंग बली को दलित और वनवासी बताकर नया विवाद खड़ा कर दिया है। लेकिन आज बड़ा सवाल यह है कि क्या पाँच राज्यों का जनादेश 2019 के लिए बड़ा संदेश होगा? इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, नंबर वन डिबेट, 2018 का जनादेश 2019 के लिए बड़ा संदेश। आज का aar paar इसी पर।
जनता ने जवाब दे दिया है, कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है।
200 के लक्ष्य हम लोगों ने रखा, उसको प्राप्त करने में हम लोग सफल होंगे, ऐसा विश्वास है।
230 असेंबली में कांग्रेस का स्ट्रांग होल्ड है इस बार। जनता ने निर्णय ले लिया है, विदाई तय है भाजपा का।
जीत के दावे जोरदार हैं, क्योंकि इनमें से हर नेता जानता है कि पाँच राज्यों के जनादेश के मायने क्या हैं। 2019 के फाइनल से पहले ये सबसे बड़ी सियासी टक्कर है और जाहिर तौर पर इस सियासी जंग में विजयी होने वाले का मनोबल 2019 के लिए ऊँचा होगा। लेकिन जीत के इन दावों के बीच कांग्रेस ने मध्य प्रदेश में ये बड़ा आरोप भी लगा दिया कि कांग्रेस के पक्ष वाले मतदान केंद्रों पर ईवीएम खराब हो रही है।
आज के युग में तो कोई मशीन ऐसी नहीं है जिसको हैक ना किया जा सके।
वो तो चाह रहे हैं सब मशीनें खराब हो जाएँ, परेशानी तो हमें है कि अधिक से अधिक वोट तो कांग्रेस का जा रहा है।
खैर, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और मिजोरम का जनादेश तो ईवीएम में दर्ज हो चुका है। ऐसे में पूरा जोर अब तेलंगाना और राजस्थान पर लगाया जा रहा है। और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के नागौर में गांधी परिवार और कांग्रेस पर चौतरफा वार किया।
हम आपसे हमारे पोते पोतियों की भलाई के लिए नहीं मांग रहे हैं, हम, हम आपसे वोट मांग रहे हैं इस धरती का भला करने के लिए। जो मूंग और मसूर में फर्क नहीं समझते हैं, जिनको ये मालूम नहीं है चने का पौधा होता है कि चने का पेड़ होता है। न आप सोने का चम्मच लेकर के पैदा हुए हैं, न मैं सोने का चम्मच लेके पैदा हुआ। एक कामदार आपसे आशीर्वाद मांगने आया है।
पाँच राज्यों के चुनाव में धर्म से लेकर जाति तक कांग्रेस हर दांव अपना रही है, तो उधर बीजेपी भी हिंदुत्व से लेकर राम मंदिर तक अपनी पूरी ताकत लगा रही है। लेकिन आज बड़ा सवाल यही है कि पाँच राज्यों में किसका दावा दमदार है। इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस। 2018 का जनादेश 2019 के लिए संदेश।
और अब विश्लेषण सुनिए, कामदार नामदार की सियासत का विश्लेषण सुनिए। पीएम मोदी ने खुद को कामदार और राहुल को नामदार कहा, कांग्रेस को भी नामदार पार्टी कहा। कांग्रेस बोली हम काम करके नामदार बने हैं, हम नामदार वैसे ही नहीं हैं। योगी ने बजरंग बली को दलित और वनवासी बता दिया। और उसके बाद पाँच राज्यों में लोकसभा की तिरासी सीटें हैं जो 2019 के लिए बहुत अहम हैं। इसलिए हम कह रहे हैं कि ये संदेश और जनादेश 2019 के लिए भी महत्वपूर्ण है। और मेरे साथ बात करने के लिए आज कई दिग्गज आमने सामने होंगे। मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी की ओर से डॉक्टर संबित पात्रा जुड़ेंगे जो कि बीजेपी के प्रवक्ता हैं। मेरे साथ कांग्रेस पार्टी की ओर से कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता जुड़े हैं, उनका स्वागत है। आलोक शर्मा मेरे साथ, जफर सरेशवाला है जिनको हम कह सकते हैं स्ट्रांग सपोर्टर नरेंद्र मोदी के, और साथ ही साथ मेरे साथ रामकृपाल सिंह हैं। और साथ ही साथ इस बहस में मेरे साथ अतुल अंजान जुड़ेंगे, वरिष्ठ नेता सीपीआई के, और आचार्य प्रमोद कृष्णम भी जुड़ेंगे जो कि कांग्रेस के स्टार प्रचारक हैं, उनका भी स्वागत है। तो आप तमाम लोगों का इस बहस में स्वा-, स्वागत है, लेकिन इस बहस को मैं ओपन करता हूं। संबित पात्रा, सबसे पहले तो मैं यह आपसे जानना चाहता हूं, इस लड़ाई को आप नामदार बनाम कामदार क्यों करना चाहते हैं? इसके मायने क्या है? कांग्रेस कह रही है हम काम करके नामदार बने हैं, ऐसे ही हम नामदार नहीं है। 40 सेकंड में इसका जवाब।
देखिए अमीश भाई, मैं इसका जवाब दूँगा, 40 सेकंड में दूँगा, मगर 10 सेकंड में बहुत आपत्ति दर्ज करता हूँ कि अभी चंद घंटों पहले जिस प्रकार से ट्वीट करके और कह के अशोक गहलोत जी ने अपमानित किया है एक महिला का, एक महिला मुख्यमंत्री का, आदरणीय वसुंधरा राजे जी का, उसके लिए कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता को माफी मांगना चाहिए। उन्होंने कहा है कि मनाने और पटाने के लिए, मोदी जी को मनाने और पटाने के लिए वसुंधरा राजे जी कमर से नीचे झुक करके प्रणाम करती है मोदी जी को।
स...
ये किस प्रकार की मानसिकता है, इसके लिए माफी मांगनी चाहिए। दूसरी बात, जहाँ तक आपका सवाल था नामदार और कामदार का, नामदार कौन होता है?
नहीं, वो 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 खबर हमारे पास आ चुकी है। हम उस बाइट को हम उस बाइट उस बाइट को पुख्ता करा रहे हैं और हम उस खबर पे आएँगे, लेकिन पहले जो सवाल मैंने पूछा, कामदार वर्सेस नामदार की लड़ाई में कांग्रेस कह रही है हम काम करके नामदार हुए हैं, जवाब क्या है आपका?
डायनास्टिक। हाँ मैंने, हाँ मैं
जी बताइए।
नहीं नहीं, मैंने इसलिए, मैंने ये विषय आपके बाइट से पहले इसलिए कहा क्योंकि मैं जयपुर में हूं और यहां आज हाहाकार मच गया है अशोक गहलोत जी के इस ट्वीट और इस कथनी के पश्चात, इसलिए मैंने कहा। जहां तक नामदार और कामदार का विषय है, देखिए नामदार कहां से आया? ये जो नामों की राजनीति चली, परिवारवाद की राजनीति चली, चंद दिनों पहले इसी राजस्थान के पावन भूमि में से याद करिए विलास राव मुमटेवार जो कि महाराष्ट्र के हैं और कांग्रेस के कद्दावर नेता है, पूर्व केंद्रीय मंत्री, उन्होंने कैंपेनिंग करते समय क्या कहा? उन्होंने कहा कि कौन है नरेंद्र मोदी जी का बाप? कोई नरेंद्र मोदी जी के बाप का नाम जानता है? मगर राहुल गांधी जी के पिता का नाम राजीव गांधी है, उनकी माताजी का नाम इंदिरा गांधी है, उनके पिताजी का नाम जवाहरलाल नेहरू था। और किस प्रकार पांच पीढ़ी से एक परिवार नामदार बन के हिंदुस्तान की राजनीति में राज कर रहा है।
जी
आप बताइए, क्या गरीब चाय वाला होना, क्या साधारण परिवार से आना, क्या एक ऐसे परिवार से आना जिसकी मां दूसरों के घरों में काम करके अपने बेटे को संघर्ष करके पालती है और फिर वो बेटा एक दिन आगे चलकर अपने संघर्ष के कारण प्रधानमंत्री बनता है, आप उसको नीचा दिखाओगे, उसकी जात पूछोगे, आप उसे नीच कहोगे।
जी ठीक है, ठीक है जी। जवाब जवाब आलोक शर्मा देंगे। आलोक शर्मा, ठीक है।
ये है नामदार वर्सेस, ये है नामदार वर्सेस कामदार।
क्या आपको लगता है कि आलोक शर्मा नामदार वर्सेस कामदार की बात कर कर आपको बैकफुट पर डालने की कोशिश करती है भारतीय जनता पार्टी, इसीलिए आज आप फ्रंट फुट पे खेले कि हम काम करके नाम वाले बने हैं? आलोक शर्मा जवाब।
देखिए, मैं समझता हूं अमीश जी, मुझे लगता है कि देश के प्रधानमंत्री के पास साढ़े चार वर्षों के बाद भी जो है बाप बेटा, नामदार, कामदार, ईद, मस्जिद, गुरुद्वारा, ये वो, इसी तरह की शब्दावली के ऊपर वो अपनी पूरी बाजीगरी खेलते हैं। इसके अलावा उनके पास कोई मुद्दा नहीं है। साढ़े चार वर्षों में मैंने राजस्थान के लिए क्या किया, मैंने मध्य प्रदेश के लिए क्या किया, जाकर गिनवाते तो शायद अच्छा लगता। कामदार थे, नामदार थे, देश की जनता तय करती है। आप अगर हमें कहते हैं कि हम नामदार हैं तो आप सत्तर सालों तक जिस देश की जनता ने हमारे ऊपर विश्वास किया, वोट दिया, देश को हम कहां से कहां लेकर आए, आप कहीं ना कहीं उन पूर्वजों का पूरा उपहास करते हैं।
जी जी जी
लेकिन उपहास करना, मजाक उड़ाना, ये देश के प्रधानमंत्री महोदय की शैली बन गई है। वो कभी मुद्दों पर बात नहीं करते हैं। गुजरात का चुनाव आएगा तो मनमोहन सिंह जी का पाकिस्तान से संबंध है, और रोहिंग्या मुसलमान आ गए हैं, उसके बाद चुनाव समाप्त हो जाता है, उसके बाद कोई विषय नहीं रहता है। आज आप बताएं किसानों की हालत क्या है, मर जवान मर किसान का नारा आप देकर आए थे, उसका क्या हुआ? धारा तीन सौ सत्तर को हटाएंगे, उसका क्या हुआ? दो हज़ार चौदह में जो मैनिफेस्टो था उसको दो चार चीजों को गिना देते आप, मुझे लगता है, लेकिन उस पर किसी पर बात नहीं करेंगे।
आलो आलोक शर्मा, बिल्कुल आपकी बात सही है कि प्रधानमंत्री को अपना काम गिराना चाहिए, लेकिन मौका तो आप लोगों ने दिया।
अभी परिवारवाद की बात कही
विलास मुत्तेमवार ने बोला कि नरेंद्र मोदी के बाप को कौन जानता है, राहुल गांधी के पिता को जानते हैं स्वर्गीय राजीव गांधी, राजीव गांधी की माताजी को जानते हैं स्वर्गीय इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी जी के पिता थे स्वर्गीय पंडित नेहरू, पंडित नेहरू के पिता थे मोतीलाल नेहरू। इस परिवार की तो पांच पीढ़ियों को जानते हैं, मोदी के बाप को कौन जानता है?
अमीश जी आपने पहली बार पूरा रिपीट कर दिया ना आपने, नहीं नहीं अमीश जी आपने दो बार रिपीट कर दिए बात, देखिए, मैं समझता हूं किसी के भी पारिवारिक संबंधों पर कोई टिप्पणी नहीं होनी चाहिए, लेकिन मोदी साहब और बीजेपी की पार्टी के लोग इस तरह की टिप्पणी करेंगे?
तो आपको लगता नहीं कि मौका आपने भी दिया?
जिन लोगों ने हमेशा बाप बेटा, माँ बेटा, भाई बहन और कौन सा रिलेशन है जो मोदी जी ने नहीं छोड़ा।
ठीक है, ठीक है,
विदेशों में जाकर आप दामाद श्री की बात करते हैं, यहां पर प्रधानमंत्री बन के आप पकौड़े तलते हैं, आप एक एक्शन नहीं लेते हैं किसी के ऊपर।
अमीश भाई
ठीक है। संबित, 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 संबित wants to respond.
विदेशों में जाकर आप कहते हैं कि सांप सपेलों का देश था।
संबित, संबित, आज प्रधानमंत्री ने पांच बड़े प्रहार किए।
नहीं, मैं केवल ये कहना चाहता हूं परिवारवाद की बात नहीं, नहीं, एक मिनट अमित जी, अमित जी, अमित जी, अमित जी, मुझे अंतिम बात कह लेने दीजिए एक बार।
ठीक है, संबित पात्रा, आज प्रधानमंत्री ने पांच बड़े प्रहार किए। हाँ, दस सेकंड लीजिए, दस सेकंड लीजिए, अंतिम बात कंप्लीट करिए, फिर संबित पात्रा का रिबटल।
अमित जी, मुझे मुझे केवल ये बता दीजिए, नहीं नहीं, मुझे केवल ये बता दीजिए कि पांच मुख्यमंत्री अभी वर्तमान में ऐसे हैं जिनके बेटे या एमएलए हैं, एमपी हैं।
जी
18 केंद्रीय मंत्री ऐसे हैं जिनके परिवार में से लोग राजनीति में हैं।
ठीक है,
परिवारवाद कांग्रेस में दिखाई देता है। ये वो परिवार है जिसने बलिदान दिया है, ये वो परिवार है जिसने शहादत दी है।
ठीक है, आप परिवारवाद की, कांग्रेस पार्टी परिवारवाद की बात कर रही है, ठीक है, ओके।
आपके यहां तो चूहिया नहीं मरी।
संबित पात्रा, आपका जवाब। प्रधानमंत्री ने बोला जिन्हें मूंग और मसूर में फर्क नहीं आता वो किसानी सिखा रहे हैं।
देखिए, बड़ा आश्चर्य का विषय, ये स्वाभाविक रूप से जिस प्रकार से किसानों की बात तो ये करते हैं, मगर किसानों के लिए क्या किया है? 2006 में एमएस स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट आई, 2006 से 2014 तक उसके ऊपर अलती पलती मार के बैठे रहे और आज एमएस स्वामीनाथन कमेटी के रिपोर्ट को ना केवल आगे बढ़ाना बल्कि संपूर्णतः आगे बढ़ाना, और खुद एमएस स्वामीनाथन जी ने भूरी भूरी प्रशंसा किया है आर्टिकल लिख के।
जी।
डेढ़ गुना अगर रबी और खरीफ पर आपको एमएसपी दिया जाता है तो हिंदुस्तान के राजनीतिक इतिहास में किसानों के लिए यह पहली बार इतना बड़ा कदम उठाया गया है। जहां तक राहुल गांधी जी का सवाल है, बिल्कुल सही कहा प्रधानमंत्री जी ने, जिन लोगों को यह पता नहीं कि चने का पेड़ होता है या चने की झाड़ होती या पौधा होता है, जिनको यह पता नहीं मूंग दाल के बीच में और मसूर दाल के बीच में क्या फर्क होता है, क्योंकि याद करिए यही राहुल गांधी जी ने आलू की फैक्ट्री लगाने की बात की थी, इसी राहुल गांधी जी ने सिकंजी और कोका कोला की बात की है। याद रखिए, देश के किसानों के दर्द को वही समझ सकता है, गरीबों के
अमित जी, मैं उत्तर दूंगा।
ठीक है, आलोक शर्मा रिबट, आलोक शर्मा थर्टी सेकंड में रिबट आपका।
दर्द को वही समझ सकता है जो इस विषय को लेकर कामदार होता है, उस विषय पर काम
जी जी ठीक
देखिए, मैं समझता
करता है।
है, फिर मैं योगी
मगर
हूं कि
आदित्यनाथ के बड़े
जो, अरे सुन लीजिए थर्टी
साढ़े चार
बयान पर आ रहा हूं,
सेकंड, अरे मैं कंप्लीट तो कर
वर्षों में,
फिर मैं योगी आदित्यनाथ के बड़े बयान पर आ रहा हूं और अशोक
लूं, दस सेकंड आप उनको एक्स्ट्रा देते रहे, मैं कंप्लीट,
साढ़े चार,
गहलोत ने एक बड़ा विवादित बयान दे दिया है।
मैं कंप्लीट
बहुत
अमीश जी, साढ़े
कर लूं,
बड़ी खबर आ रही है राजस्थान से।
चार वर्षों में हिंदुस्तान के किसान की आय कितनी
Okay quickly Alok Sharma thirty second.
हाँ मैं कंप्लीट
बढ़ी है,
जी,
कर लूं,
ये इकोनॉमिक सर्वे जो फरवरी में आया था वो बता रहा है। 0.4 परसेंट की दर से किसान की आय चार वर्षों में बढ़ी है, जो पिछले सत्तर साल में एवरेज के तौर पर देखें तो किसी भी प्रधानमंत्री,
लेकिन प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि आप चांदी के चमचों के साथ पैदा हुए हैं। नहीं, प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि राहुल गांधी चांदी की चम्मच के साथ पैदा हुए हैं और मैं साधारण परिवार से आता हूं।
देखिए मैं समझता हूं प्रधानमंत्री जी बयानवीर हैं, कुछ भी कह सकते हैं।
जवाब, जवाब।
मैं कहता हूं प्रधानमंत्री बयानवीर हैं, कुछ भी कह सकते हैं। देश की धरती पर नहीं, विदेशों पर भी जाके कुछ भी कह सकते हैं। मनमोहन सिंह जी भी चांदी की चम्मच लेकर पैदा हुए थे, पीवी नरसिम्हा राव जी भी चांदी की चम्मच लेकर पैदा हुए थे।
नहीं नहीं नहीं, मैं इस जवाब देता हूं।
मैं समझता हूं देश के प्रधानमंत्री को झूठ बोलने की, तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर गलत प्रस्तुत, देखिए, मैं समझता हूं मोदी साहब को व्यक्तिगत टिप्पणी करनी पड़ रही है तो हार स्वीकार कर ली है, इससे ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा।
और राहुल गांधी, वो राहुल गांधी पे टिप्पणी कर रहे थे ये। ठीक है, हार स्वीकार कर लिया भारतीय जनता पार्टी ने, ठीक है।
मैं केवल ये कह रहा हूं, नहीं नहीं अमीश जी, अमीश जी, नौ सौ रुपए का डीएपी का खाद का कट्टा था, वो सोलह सौ पर पहुंचा दिया, एमएसपी किसी को
मैं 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 जी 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 नहीं, मेरे को आगे बढ़ना है। योगी आदित्यनाथ ने एक बड़ा बड़ा बयान दिया है योगी आदित्यनाथ ने।
अरे अमीश जी, मैं इसका जवाब
मिली नहीं, बाजरे
नहीं नहीं रुकिए, आप दोनों संबित पात्रा आप भी रुकिए। योगी आदित्यनाथ ने एक बड़ा बयान दिया है, हनुमान दलित थे, बजरंग बली दलित थे, या फिर इस दलित के बहाने वोटों के बलशाली बनना चाहती है भारतीय जनता पार्टी। सुनिए योगी ने क्या बोला है।
बजरंगबली हमारी भारतीय परंपरा में एक ऐसे लोक देवता हैं जो स्वयं वनवासी हैं, गिरवासी हैं, दलित हैं, वंचित हैं।
दलित है, वंचित है, वनवासी है, वनवासी तक तो ठीक था, निर्वासी तक भी ठीक था, लेकिन दलित बना दिया रामकृपाल सिंह। हनुमान जी की भी जाति देखी जाएगी। पहले बीजेपी ने राम की बात करी, अब हनुमान जी की भी जाति देख रही है। क्या यह जायज है? सवाल यह है।
<clears throat> देखिए, मैं आपके चैनल पर पहले भी कह चुका हूं कि मैं इस तू मैं मैं की राजनीति, इस कपड़ा फाड़ू राजनीति पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता हूं। आपका जो मुख्य सवाल है कि 2018 का क्या कोई असर 19 पर होगा, अगर इस सवाल पर जब भी मौका मिले तो मुझे कहिएगा, मैं अपनी बात रखूंगा। बाकी ये गंदगी की जो कीचड़ उछाल राजनीति है, और जिस तरह से मैं इस पे मैं इस पे कुछ कहना नहीं।
ठीक है जी जी मैं संबित पात्रा आपसे रिएक्शन लेता हूं। बजरंग बली को भी अब आप जाति में बांटेंगे, क्या जायज है? बताइए आप मुझे। यह हिंदुओं का अपमान नहीं है क्या?
नहीं, बिल्कुल नहीं। किसी ने बजरंग बली जी ने किसी ने बजरंग बली जी को जाति में नहीं बांधा।
ये कोई अपमान नहीं है।
और दूसरी बात मैं कह दूं, किसी को दलित कहना अपमान नहीं होता है।
कांग्रेसी किसी ने कहा होता तो ये ट्रेनों में आग लगा देते भाजपाई और संघी निक्कर पहन के।
किसी को किसी को ये मैं उत्तर, ये चिल्लाते क्यों रहते?
नहीं, क्यों ट्रेनों में आग लगाने की बात क्यों कर रहे हैं आप?
अमीश भाई, आप इनसे बुलवा लीजिए या मेरे से बुलवा लीजिए।
नहीं नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं कि अगर कांग्रेस की तरफ से बयान आ गया होता कि हिंदुत्व इस्लाम के बगैर अधूरा है, तो ये लोग क्या कहते समझ रहे हैं कि वेटिकन से ऑर्डर आ गया है भाइयों बहनों मित्रों।
हाँ हाँ, ये हिंदुओं को मारेंगे ना गुजरात में आग लगा के, ये आग लगा के मारेंगे ना हिंदुओं को, इसीलिए कह रहे हैं ट्रेनों में आग लगाना इनका आदत पड़ चुका है ना। अब मैं बोल सकता हूं या इन्हीं
नहीं नहीं, आप
नहीं
को बोलना है?
हनुमान जी की
मैं
नहीं नहीं, अब संबित
जातियां
बैठा हूं शांति से, आप बोल
पात्रा से
बताने लगे, ये
लीजिए।
सवाल पूछा गया है ना।
हिंदुत्व का अपमान नहीं है।
अरे सर, आप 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 लोग आप लोगों के नेता तो सीपी जोशी ये कह चुके हैं कि हिंदू धर्म को सिर्फ ब्राह्मण जानता है, बाकी तो कोई जाति का जानता भी नहीं ना।
लेकिन उन्होंने माफी मांगी, कहिए योगी आदित्यनाथ जी से माफी मांगे।
छोड़िए ना, ये कहानी तो दूर तक जाएगी। संबित पात्रा जवाब। संबित पात्रा, कांग्रेस कह रही है आप माफी मांगिए।
देखिए, बड़ा आश्चर्य, मैं जवाब देता हूं।
माफी नहीं मांगेंगे, माफी इनकी डिक्शनरी में नहीं है, ये भगवान है।
पहली बात तो है, बड़ा आश्चर्य का विषय है, कांग्रेस पार्टी कह रही है कि हनुमान को दलित कह दिया, ये हिंदू धर्म का, ये हिंद अमीश अमीश भाई, आप पहले इनसे बुलवा लीजिए, पहले इनसे सारा चिल्ला चोट, कपड़ा फाड़ू और क्या वो जो भी है राजनीति उनसे करवा लीजिए, फिर मैं शांति से बोलूंगा। चिल्लाते क्यों रहते हैं, शांति से सुन लीजिए। देखिए अमीश भाई, हंस लो पहले, पहले रावण की तरह हंस लो, उसके बाद मैं उत्तर दे दूंगा।
हाँ अमीश भाई, मैं इतना कहना चाहता हूं कि ये कांग्रेस पार्टी की उद्दंडता दिखी।
गजब है भाई, आप किसी को अमीश जी अपने शो पे रावण कहलवा रहे हैं, किसी को कुछ कहलवा रहे हैं, आपके शो का स्तर ऐसा गिर गया है क्या?
अगर किसी ने, अगर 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 किसी ने, अगर
संबित आप अपनी बात रखिए।
अमीश जी आप रोक नहीं सकते क्या?
ओहो अमीश भाई, ये डिबेट कैसे होगा?
सर मैं तो आपको भी रोक रहा हूं, उनको भी रोक रहा हूं, और संबित आप भी किसी को रावण ना बोलिए, आप अपनी बात रखिए ना।
चल मैं क्यों रोकेंगे अमीश जी? आप नॉन स्टॉप चिल्लाते जाएंगे, कैसे रोकेंगे?
नहीं नहीं, वो छूट है भाई, अमीश जी का शो है, बीजेपी कुछ भी कह सकती है।
हाँ चलिए, वो आप रावण नहीं है, ठीक है, आप आलोक शर्मा हैं। हाँ नहीं, आप वो झूठ है, आप रावण नहीं है भैया, आप आलोक शर्मा हैं, आप रुक जाइए, आप ठीक है, आप आलोक शर्मा है, रावण नहीं।
सर इसमें मेरा क्या दोष है? संबित पात्रा के बुक के अंदर मैं बैठ गया हूं क्या जाकर? उनको मैंने रोका।
अरे मैंने बोल तो दिया रावण नहीं है भैया, ये आलोक शर्मा है, आप कैसे बोलूंगा? हाँ, वो, वो रावण नहीं है, वो आलोक शर्मा है, हो गया, अब मैं बोल लेता हूँ।
नहीं कोई बात नहीं, आपको छूट है, आप कुछ भी कहिए, देश देख रहा है।
देखिए, देखिए ऐसा है कि हनुमान, हनुमान जी को, हनु, हनुमान जी को दलित कह दिया तो यहाँ पे कांग्रेस बोल रही है माफी मांगी, हनुमान जी दलित नहीं है, दलित शब्द का हिंदू धर्म में प्रयोग करके आपने अपमानित कर दिया। ये तो दलितों के प्रति इनकी भावना है कि अगर हनुमान जी को दलित कह दिया गया तो वो हिंदू धर्म का अपमान हो गया, आपने दलित कैसे कह दिया हनुमान जी।
हम ये नहीं कह रहे दलितों के प्रति, हम ये कह रहे हैं कि भगवान की भी जातियां ढूंढ रहे हैं आप और कहते हैं कांग्रेस जातिवादी है।
दूसरी बात, अरे अरे अरे
आलोक रुकिए ना, आलोक रुकिए ना, वो
आप हनुमान जी को दलित है और
क्यों चिल्ला रहे हैं भैया, क्यों
क्लैरिफिकेशन दे रहे हैं, अपनी बात रख रहे,
जातिवादी
चिल्ला रहे हैं,
तीस सेकंड तो बोलने देंगे।
की श्रेणी दे रहे हैं।
क्यों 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 चिल्ला रहे हैं? अरे अरे भैया, फिर फिर क्यों क्यों चिल्ला रहे हैं ये भैया ऐसे?
आचार्य प्रमोद कृष्णम भी आ गए हैं यहां पर।
हाँ
कमाल है भाई, भगवानों की जातियां ढूंढ रही है भाजपा और कांग्रेस जातिवादी राजनीति करती है।
हाँ रुकिए, इससे पहले कि कांग्रेस के स्टार प्रचारक बोले, एक अकेला भारतीय जनता पार्टी को प्रवक्ता बोलने दीजिए।
कमाल है भाई, माफी मांगेंगे नहीं।
अच्छा एक सेकंड
अमीश भाई, ओहो अमीश भाई, ये क्या हो रहा है,
हनुमान जी के भक्त आज अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहे होंगे कि हमारे भगवान की भी
आलोक जी, आलोक जी आप
क्या हो रहा है
जातियां ढूंढ रही है
देखिए तब
अमीश भाई?
बीजेपी।
मैं बिल्कुल चिल्लाना नहीं चाहता हूं, आप चाहते हैं कि डिबेट में चिल्ला चोट हो तो ऐसा नहीं हो पाएगा।
से नॉन स्टॉप बोले, मैंने सवाल पूछा योगी आदित्यनाथ के बारे में, जवाब तो दे दीजिए। जहां बीजेपी फंसती है कांग्रेस बचाने आ जाती है, क्यों? जवाब देने दीजिए ना उनको। संबित पात्रा तीस सेकंड में जवाब, फिर आचार्य प्रमोद कृष्णम और अतुल अंजान।
देखिए देखिए इसमें कोई देखिए इसमें कोई दो मत नहीं है कि जिस प्रकार से हनुमान जी का चित्रांकन हुआ है, हनुमान हमारे आदि देव हैं, वो वनवासी थे, वन में थे, और जिस प्रकार से हनुमान जी भगवान श्री राम के साथ आए, नलनील भगवान राम के साथ में आए, सभी मिलकर जो वनवासी थे, जो वन में रहते थे, वो लोग सब आके एक बहुत बड़ा धर्म के काम को किया है। दलित को केवल जाति सूचक शब्द क्यों सोचते हैं? दलित, प्रेषित, इसका अर्थ हिंदी में होता है जिसको दबा के रखा गया था, जिसको जिसको एक तरह से मुख्य धारा से बाहर रखा गया था।
नहीं मेरा पॉइंट नहीं, नहीं मेरा पॉइंट ये है कि ठीक है आचार्य प्रमोद कृष्णम,
दलित का अर्थ यह नहीं होता है कि वो जाति सूचक ही हो।
ठीक है चलिए आप इस बात का ए, नहीं नहीं मैं
तो जो जब जब योगी आदित्यनाथ जी ने कहा, जब योगी आदित्यनाथ जी ने
महिलाओं के ऊपर सबसे ज्यादा
कांग्रेस नहीं
कहा, सुन लीजिए,
क्राइम कहां है? दलितों के
आलोक आलोक आलोक
हाँ, जब उन्होंने
ऊपर सबसे ज्यादा
आप अपनी टर्न का इंतजार
कहा दलित,
क्राइम कहां है?
करिए,
मध्य प्रदेश और
इसका अर्थ है कि
आलोक आप अपनी टर्न का इंतजार करिए,
राजस्थान में। यहां प्रवचन दे रहे हैं बैठकर।
आलोक आप अपनी टर्न का इंतजार करिए।
अरे महिलाओं पे मत बोलिए आज, आप महिलाओं पे मत बोलिए। क्या कहा है अशोक गहलोत जी ने?
अरे भाई,
माफी
ठीक है मैं मैं मैं
महिलाओं
मांगे पहले,
अशोक गहलोत पर
के ऊपर
नहीं पहले
आऊंगा मैं, संबित
अत्याचार सबसे ज्यादा
आलोक शर्मा
पात्रा
राजस्थान और
माफी मांगे जो
अशोक
मध्य प्रदेश में,
कहा है
गहलोत पर मैं आऊंगा, रुकिए
उस पर
अशोक गहलोत ने
रुकिए
मोदी जी चुपचाप
आज, माफी
रुकिए रुकिए रुकिए,
बैठे हुए हैं।
मांगो, माफी मांगो आप आलोक शर्मा, आज जो कहा है वसुंधरा राजे के लिए आप।
लेकिन पहले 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 आचार्य प्रमोद कृष्णम, ठीक है एक सेकंड रुकिए, संबित रुकिए। आचार्य प्रमोद कृष्णम, बजरंग बली दलित थे, योगी आदित्यनाथ ये कह रहे हैं, अब हनुमान जी की भी जाति पूछी जाएगी क्या इस देश में?
amish Devgan जी, आपने बहुत अच्छा सवाल किया।
प्रवक्ता रखेंगे आप और बीजेपी के प्रवक्ता बोल नहीं पाएंगे, ये तो बहुत गलत बात है।
हनुमान जी को हमारे सनातन धर्म के अनुसार अजर और अमर कहा गया है।
नहीं देखिए, नहीं नहीं देखिए, बीजेपी के प्रवक्ता को मैंने मौका दिया।
नहीं नहीं, मैं एक बात पूछना चाहता हूं अमीश जी, आप आचार्य प्रमोद कृष्णम तो अब ये साधु नहीं रहे, अब तो ये स्टार प्रचारक हो गए हैं कांग्रेस पार्टी के।
नहीं, स्टार प्रचारक है।
दो दो प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी के क्यों है यहाँ पे?
नहीं, पर आपके साथ कई साधु हो सकते हैं तो एक कांग्रेस के साथ भी साधु हो सकता है ना।
क्यों है दो प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी? तो स्टार प्रचारक और प्रवक्ता में क्या फर्क होता है?
नहीं नहीं, स्टार प्रचारक है, ये प्रचारक है कांग्रेस पार्टी के।
नहीं नहीं, हमारे साथ नहीं नहीं नहीं, साधु बैठाइए, हमारे साधु को भी लाइए, तो हमारे साधु को भी लाइए ना, तो हमारे भी स्टार
मैं अजर
आचार्य जी जवाब देंगे।
प्रचारक साधु को लाइए यहाँ पे।
आ, नहीं, डॉक्टर डॉक्टर पात्रा जी,
यहाँ पर इनके स्टार प्रचारक भी बोलेंगे, नॉन स्टॉप उनके प्रवक्ता बोलते रहेंगे, और बेचारे भारतीय जनता पार्टी और हिंदू धर्म को आप
मेरे पे तो आपने संबित पात्रा पक्षपात का आरोप लगा दिया कि मैं पक्षपात कर रहा हूं।
ये पहला मौका है जब amish devgan जी पे कांग्रेस के प्रवक्ता भी आरोप लगा रहे हैं और बीजेपी के प्रवक्ता भी आरोप लगा रहे हैं।
दबाते रहेंगे।
लेकिन amish devgan जी, मैं आपके साथ हूं क्योंकि आप सत्य के साथ खड़े रहिएगा।
सर सर आप अपनी बात को रखिए, मुझे दोनों में से किसी का साथ की आवश्यकता नहीं, आप अपनी बात को रखिए।
डॉक्टर डॉक्टर पात्रा जी, पहली बात तो जब गोरक्ष पीठाधीश्वर योगी आदित्यनाथ बीजेपी के स्टार प्रचारक हो सकते हैं तो कल्कि पीठाधीश्वर आचार्य प्रमोद कृष्णम कांग्रेस के प्रचारक हो सकते हैं, इसमें कोई बुरी बात नहीं है।
ओ, बताइए अब।
जहां तक हनुमान जी की सवाल है, हनुमान जी को डॉक्टर पात्रा जी, अब अब, अब बहुत देर से आपको सुन रहे हैं, हमें भी सुन लीजिएगा।
नहीं, बिल्कुल हो सकते हैं, वो आपका अधिकार है स्वामी जी, मेरे को कोई आपत्ति नहीं है। मैं कह रहा हूं इस पैनल में एक और प्रवक्ता बीजेपी का भी आ जाए तो उससे अच्छा हो जाएगा।
पाँच छः दिन बाद, पाँच छः दिन बाद आप नजर नहीं आएंगे जब रिजल्ट आएगा मध्य प्रदेश का, राजस्थान का, तो अब अब थोड़े से सुन लीजिएगा। डॉक्टर पात्रा जी, नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं
क्यों आप मार देंगे हमें? नहीं आप, अरे स्वामी जी आप नजर नहीं आएंगे मतलब आप मुझे कहा मार देंगे, गोली मार देंगे, आप मुझे फरसे से काट देंगे, ये तो बताइए क्या करेंगे?
नहीं, मेरी नहीं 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 नहीं, मैं तो आपको शतायु होने के लिए प्रार्थना करता हूं भगवान, आप सौ साल जिए, क्योंकि आप जब तक जिएंगे और बोलेंगे बीजेपी का बेड़ा गर्क होना ही होना है, सुनिश्चित है।
पांच क्या आप मार देंगे? अरे स्वामी जी आप ऐसा धमकाइए मत, मैं, मैं छोटा सा नन्हा सा बालक, प्यारा सा बालक, आप मुझे बोल दे रहे हैं कि मैं नजर नहीं आऊंगा धरती पे। आप ये छोटे छोटे नहीं नहीं, आप ऐसा मत, स्वामी जी आप ऐसा मत करिए स्वामी जी, ये, ये अच्छी बात नहीं है, क्रोध आपको शोभा नहीं देता स्वामी जी।
आप अपने आप कर रहे हैं इस बात को। अब योगी आदित्यनाथ जी ने कहा, मैं योगी आदित्यनाथ जी एक संत हैं, देखिए योगी आदित्यनाथ जी ने जो भगवान,
स्वामी जी आपको क्रोध शोभा नहीं देता।
संबित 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 अब आप भी
आप क्या मुझे आप धमकी दे रहे हैं कि मैं नजर
देखिए
नहीं, संबित संबित अब आप भी तीस सेकंड रुक जाइए।
नहीं आऊंगा धरती पे? ये ऐसा मत करिए स्वामी जी।
कहाँ की बात कर रहे हैं आप, विषय
आचार्य प्रमोद कृष्ण पहली बार ही बोल रहे हैं डिबेट के अंदर, उनको बोलने दीजिए,
नहीं आप अरे
विषय को
चालीस सेकंड बोलने दीजिए।
स्वामी जी बोल रहे हैं कि मैं धरती पे नजर नहीं आऊंगा, ये कैसी बात है?
नहीं, मैं टेलीविजन पर नजर नहीं आएंगे, आप छुप जाएंगे जब रिजल्ट आएंगे।
वो क्या उनका कहने का तात्पर्य था कि आपकी पार्टी हार जाएगी तो आप भाग जाएंगे, ये उनका कहने का तात्पर्य था।
मेरा कहने का मतलब ये है, हाँ सारा देश समझ गया मैं क्या कहना चाहता हूं, आप नहीं समझे, आप उसको दूसरे अर्थ में ले रहे हैं।
अच्छा ऐसा बोल रहे हैं?
मेरी बात सुनिए, हनुमान जी के विषय में योगी आदित्यनाथ जी का ये कहना बड़ा
ठीक है, आप बोलिए आचार्य जी।
नहीं नहीं, आप बोलिए बोलिए स्वामी।
दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत ही कष्टदायक है, और एक संत के द्वारा ये बात कहना, मैं मैं योगी आदित्यनाथ जी का भी बड़ा सम्मान करता हूं, लेकिन हनुमान जी भगवान के रूप हैं, अजर अमर हैं, और मैं ये कहना चाहता हूं उनके इस बयान पे मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता, सिर्फ हनुमान चालीसा की ये दो पंक्ति कहना चाहता हूं कि महावीर विक्रम बजरंगी कुमत निवार सुमत के संगी, बस इतना कहना चाहता हूं।
ओह,
और डॉक्टर पात्रा जी, आपको भी माफी मांगनी चाहिए, आप इसे गोल गोल मत घुमाइए।
ठीक है, संबित पात्रा, क्या आपको लगता है कि ये बयान
भगवान के ऊपर
इस पर मैं आपत्ति लेता
ये बयान
ये राजनीति
हूं।
बीजेपी के लिए घातक है?
का विषय नहीं है, ये श्रद्धा का विषय है, ये आस्था का विषय है डॉक्टर पात्रा, ये राजनीति का विषय नहीं है।
ठीक है संबित पात्रा जी, ठीक है, संबित जवाब।
हनुमान जी राजनीति के तहत उनको ला करके दलित, सवर्ण, अगड़ा, पिछड़ा, ऊंचा नीचा, आप बात कहां की कर रहे हैं,
चलिए मैं इसका उत्तर देता हूं,
संबित पात्रा, क्या ये आपके लिए सेल्फ गोल है?
हैं? गलत हुआ ये, ये गुनाह है, ये पाप है।
चलिए मैं इसका उत्तर देता हूं।
मैं इसका उत्तर देता हूं। देखिए, अभी स्वामी जी ने क्या कहा? स्वामी जी ने कहा हनुमान जी तो महावीर हैं, ये तो बल के पुंज हैं, उनको दलित कह दिया। मतलब दलित हमेशा ही दबा रहेगा, दलित बल का पुंज नहीं हो सकता है, दलित महावीर नहीं हो सकता है, दलित महाज्ञानी नहीं हो सकता है।
आप राजनीति ना करें हनुमान चालीसा पर, हनुमान जी के ऊपर, माफ करना, भगवान श्री राम के ऊपर राजनीति की, गंगा के ऊपर राजनीति आपने की, गाय के ऊपर की, लेकिन भगवान भगवान के लिए, हनुमान जी के लिए, हनुमान जी पर राजनीति मत करिए, मत करिए।
आप बताइए, बताइए स्वामी, स्वामी जी क्रोध, स्वामी जी क्रोध त्याग दीजिए, क्रोध त्याग दीजिए। स्वामी जी आप स्वामी हैं, क्रोध आपको शोभा नहीं देता है। आप स्वामी जी क्रोधित नहीं, आराम से दूसरों को बोलने दीजिए, दूसरों को बोलने दीजिए, सुन लीजिए फिर बोलिएगा।
आपको झूठ बोलना शोभा देता है, आप इधर उधर की बात घुमा रहे हैं, शोभा देता है। संबित जी, संबित जी बताओ, क्या हनुमान जी को दलित बताना ये शोभा देता है?
नहीं नहीं सुन लीजिए स्वामी, स्वामी जी ऐसे मत करिए, अरे ऐसे मत करिए स्वामी जी, सुनिए स्वामी जी, सुनिए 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 स्वामी
ये शोभा देता है? ये शोभा देता है? हनुमान जी,
ठीक है, एक सेकंड
जी,
हनुमान जी सबके
तीस सेकंड दीजिए।
आप पहले बोल लीजिए या
ठीक है
हैं, नहीं ये
तो मुझे बोलने
आचार्य जी,
बात गलत कर रहे हैं।
दीजिए। आप ये
आचार्य आचार्य प्रमोद कृष्णम,
हनुमान जी के ऊपर इस तरह की टिप्पणी करना बर्दाश्त के
स्वामी के लक्षण नहीं है स्वामी जी, नॉन स्टॉप
अरे आचार्य प्रमोद
बाहर है।
मत चिल्लाइए। आप कांग्रेस के प्रचारक हैं, आप ऐसे मत बिहेव करिए, ऐसा ऐसे देखिए, फिर मैं आपको कांग्रेस प्रचारक कहूंगा, सुन लीजिए।
अरे कांग्रेस के प्रचारक हैं तो क्या गुनाह कर दिया क्या? आप बीजेपी के प्रचारक हैं तो गुनाह हो गया। योगी जी हैं, उमा भारती जी हैं, साक्षी महाराज है, बीजेपी के प्रचारक नहीं क्या?
तो फिर दो दो कांग्रेस के प्रवक्ता हैं तो अकेले भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता को बोलने दीजिए ना,
मुझसे प्रॉब्लम क्या आपको? मैं हनुमान जी की बात कर रहा हूं।
नहीं आप बोलने देना उनको,
नहीं नहीं,
तो साक्षी महाराज को
आचार्य आचार्य नहीं नहीं पर
कैसे बोलने दिया जाए?
बुलाइए डिबेट में, फिर
बोलने तो देंगे, उनका तो
नहीं कैसे बोले? नहीं वो बोलने नहीं,
फिर फिर साक्षी महाराज
अधिकार है। आपने
वो गलत
को भी डिबेट में बुलाइए ना।
उनसे आपने उनसे डेढ़
बात कर रहे हैं, वो गलत बात कर
आप और साक्षी महाराज भिड़ते,
मिनट में सवाल पूछा।
रहे हैं। हनुमान
मैं आलोक और
नहीं ये ये ये
जी के ऊपर,
आलोक शर्मा जी से डिबेट
क्या?
हनुमान जी को दलित
करता।
अच्छा आचार्य जी, आचार्य
बताएंगे आप,
बताइए कमाल के लोग
जी,
हनुमान जी को दलित बताएंगे आप।
हैं ये कांग्रेस पार्टी के।
हनुमान जी दलित हैं, हनुमान जी दलित हैं।
अच्छा ठीक है, आचार्य प्रमोद कृष्णम, आचार्य प्रमोद कृष्णम पात्रा को चालीस सेकंड दीजिए।
ये कैसे आचार्य जी
चलो दिए, मैं नहीं बोलूंगा, लेकिन जब मैं बोलूंगा तो ये
सुनिए,
नहीं देखिए, नहीं नहीं देखिए,
भी नहीं बोलेंगे।
देखिए इसमें हनुमान, सुनिए सुनिए, दे, देखिए मैं कहता हूं अगर सभी देवी देवताओं को मैं दलित बोलूंगा, मैं कहूंगा कि सभी देवी देवता दलित हैं, तो अगर दलित का उससे सम्मान बढ़ता है, दलित को उसमें एम्पावरमेंट महसूस होती है, तो क्या हम इतना भी नहीं कर सकते?
उनका राइट है।
वो महावीर हैं हनुमान, इसमें कोई दो मत नहीं। दलित महावीर नहीं हो सकता है। किस प्रकार एक दलित को महावीर कह दिया, किस प्रकार एक दलित को महाज्ञानी कह दिया, ये कांग्रेस क्या कह रही है कि दलित कभी महाज्ञानी नहीं हो सकता है, दलित कभी वीर नहीं हो सकता है, दलित कभी महाज्ञानी नहीं हो सकता है।
ठीक है जी, जी
मैं चाहता हूं, मैं कहता हूं यहां पे कि यहां आचार्य जी को माफी मांगनी चाहिए। दलितों के लिए आपत्तिजनक शब्दों का प्रयोग किया है कि दलित महाज्ञानी नहीं हो सकता है, दलित महावीर नहीं हो सकता है, दलित सूरवीर नहीं हो सकता है।
ठीक है।
अरे मैं कहता हूं सभी भगवानों को अगर मैं कहूंगा कि वो दलितों जैसे हैं, हमारे दलित भाई भगवान जैसे हैं, तो आप इस पर आपत्ति करते हैं।
अतुल अंजान रिएक्ट करना चाहते हैं इस बात के ऊपर। अतुल अंजान, अतुल अंजान, योगी आदित्यनाथ ने अभी कुछ देर पहले एक बड़ा बयान दिया
मैं कहता हूं कि हमारे दलित
संबित पात्रा जी,
है। एक सेकंड रुकिए,
भाई जो हैं वो भगवान जैसे हैं, वो मैं
दलितों को भी हनुमान जी का अपमान बर्दाश्त नहीं होगा।
ठीक है, एक सेकंड।
दलितों को भगवान जैसे मानता हूं,
ओके अतुल अंजान,
दलितों के भी भगवान है हनुमान।
आप इस पे आपत्ति करते हैं।
ओके जफर, देखिए देखिए मैं जफर सरेशवाला के पास भी मैं जाऊंगा। अतुल अंजान, मैं आपका रुख कर रहा हूं। योग
मैं कहता हूं कि हमारे सारे दलित भाई भगवान जैसे हैं, अंबेडकर भगवान जैसे हैं।
ये जो योगी आदित्यनाथ ने बयान दिया है उस पर आपका रिएक्शन क्या है?
आप हनुमान जी की बात
रुकिए संबित
आप अंबेडकर जी का
पे राजनीति कर रहे हैं
पात्रा, संबित
अपमान कर रहे हैं, आप
और अफसोस कि योगी
पात्रा, आचार्य प्रमोद कृष्णम,
कह रहे हैं कि दलितों में वीरता नहीं
आदित्यनाथ जी ने भी हनुमान जी
देखिए देखिए
होती है,
को राजनीति में घसीटा है।
ये आचार्य
ये गलत
आप कह रहे हैं कि दलितों को
आचार्य प्रमोद कृष्णम, आचार्य
है, ये पाप है।
ज्ञान नहीं होता है।
प्रमोद कृष्णम, आपने बारह दस बारी बोल दिया ये पाप है। अब पाप का जवाब उन्होंने दे दिया।
ये मैं मैं इस पे आपत्ति करता हूं।
अब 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 देखिए अतुल अंजान इंतजार कर रहे हैं, बीस मिनट हो गए मेरी डिबेट को शुरू हुए।
कांग्रेस पार्टी ने कहा है, नहीं कांग्रेस पार्टी का कहना कि नहीं, कांग्रेस पार्टी का कहना कि अंबेडकर ज्ञानी नहीं हो सकते।
अतुल अंजान, अच्छा अतुल अतुल अंजान, योगी
मैं नहीं नहीं मैं कहता हूं कि
ये
आदित्यनाथ का ये
कांग्रेस पार्टी माफी मांगे।
भाजपा
कंट्रोवर्शियल बयान है या
कांग्रेस पार्टी ने कहा
सबका साथ सब
फिर सामान्य बयान है? अतुल अंजान, your take. Hanuman दलित थे,
मुझे ये कहा गया था कि मुझे आज पाँच राज्यों के संबंध में चर्चा में आना है, तो अकस्मात ये विषय कहाँ से?
वही उसी उसी चुनाव में बोला है ये, उसी चुनाव उसी चुनाव प्रचार में बोला गया है
नहीं नहीं, मैं बोला, लेकिन इस पर अब बहस मत करिए, उसकी अब छोड़िए, किनारे हो गई, बहुत देर तक बहस हो गई।
जी।
अब आइए पाँच राज्यों पर चर्चा करें।
बहुत अच्छी बात की अतुल जी, बहुत अच्छी बात की अतुल जी ने।
आप बोले क्या प्रश्न है पाँच राज्यों के संबंध किस विषय के बारे में करना बात करना है बताइए।
और प्रधानमंत्री ने आज की रैली में बोला, एक सेकंड एक सेकंड, प्रधानमंत्री ने आज की रैली में बोला ये कामदार वर्सेस नामदार की लड़ाई है, इसलिए कामदारों को चुनो और इसीलिए मुझको वोट डालो। क्या कहना चाहते हैं आप? आप इस पर नहीं बोलना चाहते, मत बोले, इस पर बोले आप। फिर
नहीं नहीं, मैं इस पर इसलिए कह रहा हूं अमीश जी कि अभी भगवान रामचंद्र की जात बताई जाएगी कि वो क्षत्रिय थे, अभी भगवान कृष्ण की बताई जाएगी कि वो यादव थे, तो मैं तो क्षत्रिय आदमी हूं तो मैं कहूंगा ठीक है भगवान रामचंद्र की है, वो कोई कहेगा यादव। छोड़िए भगवान भगवान के बारे में, भगवान थे ठीक है, अब उसके बारे में चर्चा करना उचित नहीं है।
हम क्या कर सकते हैं सर, सूबे का मुख्यमंत्री बोल रहा है।
अच्छा हाँ ना ठीक है, आपका कहना सही, लेकिन मैंने अपनी आप अमीश जी ये बात कह दी।
बिल्कुल आपकी बात सही है सर।
चलिए आगे जो आप पूछ रहे हैं कामदार, कामदार और नामदार की बात कर रहे हैं, ये फैसला कर देगा प्रधानमंत्री का कि इस वक्तव्य का चुनाव मध्य प्रदेश और राजस्थान का कि कौन कामदार है कौन नामदार है, और यही भारत की राजनीति का एक विभाजन का पूरे आने वाले 2019 की राजनीति का क्या किधर क्या करवट लेगी, किधर लिखा जाएगा, किस तरफ विभाजित है मत मतगणना मत सोच, ये बता देगा राजस्थान का।
जी जी
अगर दोनों राज्य जीत गई भारतीय जनता पार्टी तो हो सकता है अश्वमेध के घोड़ा दौड़ाने की उनकी जरूरत को कोई लोग सही कह सकते हैं, और दोनों राज्यों में अगर एक भी पराजित हो गई तब फिर कामदार और नामदार का कोई दम नहीं रहेगा। ये सिर्फ प्रधानमंत्री के शब्दों की और प्रधानमंत्री की पूरी राजनीतिक परिस्थितियों का आकलन और 2019 के लोकसभा चुनाव के अंदर जय और पराजय की नया इतिहास लिखा जाएगा जनमानस के द्वारा।
ओके, ठीक है, ठीक है। जफर सरेशवाला, स्ट्रॉन्ग मोदी सपोर्टर, क्या आपको लगता है जो प्रधानमंत्री बहस छेड़ने की कोशिश कर रहे हैं नामदार बनाम कामदार, उस पर आपकी राय क्या है? रिस्पॉन्ड टू अतुल अंजान
देखिए, मैं भी अब इस पर तो बहुत बात हो गई। मेरे नजदीक पॉलिट मैं दोनों बातें करूंगा, मुझे बहुत आखिर में आपने बुलाया 25 मिनट के बाद। पहली बात तो अमीश जी, मेरे हिसाब से तो सियासी लोग जो हैं पॉलिटिक, ये इलेक्शन के जमाने में जो बोलते हैं उनको तो इस तरह से लेना चाहिए जैसे आपके यूपी में और दिल्ली में होली जब होती है और कहते हैं कि रंग डाल दिया भाई होली है बुरा मत मानना। इसलिए सियासी लोग जो है पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म से कुछ भी बोलते हैं तो उसको बहुत ज्यादा या कम लेने की जरूरत नहीं है। रही बात जो आपका असल जो डिबेट है कि 2018 का इलेक्शन जनादेश 2019 में क्या होगा, उस पर मैं यह कहूंगा कि ये बीजेपी के मुकाबले में कांग्रेस के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि ये कम से कम पांच इलेक्शन में दो इलेक्शन यानी मध्य प्रदेश और राजस्थान, ये कांग्रेस के लिए जीतना ऐसा है जैसे डू और डाई।
जी,
इसलिए कि अगर ये इलेक्शन कांग्रेस पार्टी जीतती है तो फिर ये रेस में रहेगी और राहुल गांधी साहब की दूसरों पर चलेगी। और अगर ये नहीं जीतती ये इलेक्शन, तो मैं समझता हूं कि 2019 जो है ये दिल्ली दूरस्थ है, बहुत मुश्किल हो जाएगा।
जी।
तो ये बेशक ये पांच राज्यों के जो इलेक्शन है ये 2019 का पेश खैमा है और बीजेपी के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कांग्रेस पार्टी के लिए, इसलिए कि उनके तो एग्जिस्टेंस का सवाल है। तो दो स्टेट जीतना और मिजोरम में अपनी हुकूमत को बचाना ये बहुत इंपॉर्टेंट है कांग्रेस पार्टी के लिए, इसलिए ये इलेक्शन मेरे हिसाब से सेमीफाइनल है 2019 के लिए।
जी जी जी। नहीं पर प्रधान जी। ठीक है, मैं आपके पास रामकृपाल सिंह ये रिएक्शन दे रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूं उसके बाद। Okay, forty second, forty second.
दस सेकंड। Suresh वाला साहब, ये राज्यों के चुनाव कांग्रेस के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या बीजेपी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है? एक बात। दूसरी बात, मुझे ऐसा लगता है कि ये मध्य प्रदेश राजस्थान का जो जनादेश है ये 2019 का संदेश सिद्ध होगा।
जी जी ठीक है, मैं रामकृपाल सिंह के बात तो रामकृपाल सिंह, रामकृपाल सिंह
बिल्कुल आचार्य जी, आचार्य जी मैंने यही कहा कि ये दो इलेक्शन जो है ये 2019 का पेश खैमा है। बिल्कुल।
ठीक है, ओके। रामकृपाल सिंह, क्या ये मोदी सेंट्रिक चुनाव हो रहा है एक बार फिर?
देखिए, सबसे आखिर में मैं आ रहा हूं और आपके टॉपिक पर बोल रहा हूं।
जी जी। जी।
पहली बात तो जो सुरेश भाई ने कहा, ये जो तूतू मैं मैं हो रही है ना, इस देश का जो वोट देता है ना वो फौलाद और गेहूं पैदा करता है, उसको मालूम है कि कौन सी बात पर ध्यान देना चाहिए, कौन सी बात पर नहीं।
जी। जी।
ये तूतू मैं मैं पर वोट नहीं होता है, आप समझ लीजिए।
जी।
रही बात 18 और 19, तो मैं आपको बता दूं 400 सीटें राजीव गांधी लेकर के आए थे दिसंबर यानी चौरासी के आखिर में, समझ लीजिए 85 की शुरुआत, और 60 दिन के भीतर पहला काम उन्होंने किया, कर्नाटक विधानसभा को भंग किया। सोचा कि सारी सीटें कर्नाटक की जनता ने मुझे दी हैं, तो कांग्रेस तो बिल्कुल विजय रथ पर सवार है। उसी वोटर ने जिसने 60 दिन पहले राजीव गांधी को मुहर मार के सारी सीटें दी थी, उसी वोटर ने राज्य के लिए रामकृष्ण हेगड़े जनता पार्टी को चुना 60 दिन के भीतर।
जैसे दिल्ली में बीजेपी के साथ हुआ।
नहीं नहीं, मैं बता रहा हूँ, चार सौ सीटें, ध्यान रखिए, 400 सीटें जीतकर आने वाली पार्टी 60 दिन के भीतर राज्यसभा में, राज्य सरकार में प्रदेश का चुनाव हार जाती है।
जी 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 जी
केजरीवाल दिल्ली का हुआ, बिहार का हुआ। एक बात समझिए, वोटर इतना परिपक्व है, मतदाता, वो जानता है ये प्रदेश में वो किसको उसको चुनना है, मुख्यमंत्री को चुन रहा है, प्रधानमंत्री को नहीं चुन रहा है।
जी।
पहली बात देखो, ये इसका असर होगा, जरूर होगा, लेकिन आप तय जान लीजिए कि वोटर इतना जानकार है कि उसको पता है कि मैं किसके लिए क्या करने जा रहा हूं और विकल्प क्या है और मेरे सामने कौन-कौन से लोग हैं।
जी। जी।
तो आज
नहीं, एक तरफ नरेंद्र मोदी का बाप पूछा जा रहा है, दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी कह रहे हैं ये कामदार वर्सेस नामदार की लड़ाई है।
देखिए, ये सब मैंने आपसे कहा ना, मैंने आपसे कहा ना, एक एक दे, एक गांव का प्रधान भी अगर वो अगर 15 अगस्त को एक स्कूल में फंक्शन में जाएगा ना, तो वो भी इतनी घटिया बात नहीं करता है जितनी घटिया बात आजकल की हो रही है।
जी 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 ठीक है, मैं मैं अब घटिया बात की बात हो रही है तो इस समय की बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी है।
एक सामान्य नागरिक भी इस तरह की भाषा नहीं बोलता है। इस इसलिए इन सब चीजों पर कोई वो नहीं होता है।
कांग्रेस के कद्दावर नेता महासचिव अशोक गहलोत ने बहुत बड़ा विवादित बयान दे दिया है और उस बयान को लेकर राजस्थान में आक्रोश है। अशोक गहलोत का बड़ा विवादित बयान है, वसुंधरा राजे पर बेहद आपत्तिजनक टिप्पणी करी है। उम्र के बराबर अमित शाह के आगे झुक रही है वसुंधरा राजे। पांच साल तक मोदी शाह से छत्तीस का आंकड़ा रहा है, लेकिन उसके बाद जो उन्होंने बोला है अब पटाने के लिए उनके आगे झुक रही हैं। और भी एक आपत्तिजनक बात बोली है, वसुंधरा के शासन को पोपा भाई का राज बताया है और वसुंधरा बोली गहलोत की सोच बहुत हल्की है। सुनाते हैं अशोक गहलोत ने क्या बोला है, ये सुनना जरूरी है।
आज मैं फोटो देखी मैंने वसुंधरा जी की, अमित शाह जी के सामने आधी कमर झुका करके प्रणाम कर रही है मोदी जी की तरफ। तो मैंने कहा वसुंधरा जी, इतना झुके प्रणाम तो आप आम जनता से कर लेते तो आज आपकी दुर्गति नहीं होती ना बहुत और अमित शाह जी और नरेंद्र मोदी जी और वसुंधरा जी के छत्तीस का आंकड़ा रहा राजस्थान की राजनीति के अंदर। अब चुनाव आ गए, वापस सरकार चाहिए तो झुक झुक के प्रणाम कर रहे हैं पटाने के लिए।
झुक के प्रणाम कर रही हैं, आधी कमर झुका के प्रणाम कर रही है पटाने के लिए। मैं जानना चाहता हूं, पब्लिक भी तालियां बजा रही है, क्या वाकई ये पॉलिटिकल डिस्कोर्स है? मैं जानना चाहता हूं, यहां पर कई वरिष्ठ लोग बैठे हुए हैं, आज इस बात का वो निर्णय करें। मेरी बहस इस मुद्दे पर नहीं है, लेकिन ये इतनी बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी है इस समय कि वाकई इंपॉर्टेंट है। एक तरफ बजरंग बली की बात हो रही है, वो दलित है, दूसरी तरफ ये बात हो रही है। Sambit Patra, what is your take? 30 second, then Alok Sharma.
देखिए, मैं आज जयपुर में हूं और यहाँ मैं बहुत लोगों से मिला हूं। वाकई यहाँ पे सड़कों में आज इस विषय को लेकर आक्रोश है। राजस्थान अपने स्वागत परंपरा के लिए जाना जाता है। यहाँ कोई भी आता है अतिथि बन के तो उसका झुक करके स्वागत किया जाता है, नमन किया जाता है। एक मुख्यमंत्री अगर पार्टी के अध्यक्ष का स्वागत करती है नमस्कार करके, उसको एक महिला के लिए ये कहना कि पटाने के लिए, कैसे शब्दों का प्रयोग है, पटाने के लिए कमर से नीचे झुक करके, मतलब मैं तो आगे कह भी नहीं पा रहा हूं, ऐसे शब्दों का प्रयोग अशोक गहलोत कैसे कर सकते हैं? क्या ये महिलाओं का सम्मान है कांग्रेस पार्टी में? मध्य प्रदेश में महिलाओं के लिए कमलनाथ जी ने कहा था ये साजो सामान, सजावटी सामान होती हैं महिलाएं। प्रियंका चतुर्वेदी जी ने हमारे दो मंत्रियों को, आदरणीय सुषमा स्वराज जी को और उसके बाद निर्मला सीतारमन को सजावटी मंत्री बताया था। और आज यहां जितनी हल्की बात की है अशोक गहलोत जी ने, अशोक जी को तो ये ट्वीट भी डिलीट करना पड़ा है।
ठीक है, ठीक है,
और आज सड़कों पर इसका जवाब जनता दे रही है कांग्रेस के प्रत्याशियों को।
ठीक है, ठीक है, ओके ओके, मैं इस पे आलोक शर्मा आपका रिएक्शन लेता हूं। आलोक शर्मा, क्या ये वाकई स्लिप ऑफ टंग है या फिर मंशा है?
क्विकली 40 सेकंड।
नहीं, मैं समझता हूं, मैं समझता हूं, मैं समझता हूं उसमें कहीं पर कोई मंशा नहीं है। अशोक गहलोत जी जैसा नेक व्यक्ति राजस्थान की राजनीति में न पहले आया है और भविष्य में हम लोग तरसेंगे। जहां तक बात टिप्पणी की है, क्या-क्या टिप्पणियां किस-किस ने की हैं, पूरे देश को सांप सपेलों का देश बताना, 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड बताना किसी के लिए, मनोहर लाल खट्टर जी के बयान कौन-कौन से हैं, रामजादे और दूसरा शब्द किसने कहा।
तो उसके बराबर की ये टिप्पणी है,
एक मिनट, एक मिनट अमित जी, मैं समझता हूं कि इन टिप्पणियों के ऊपर अगर चलेंगे तो पता नहीं कहां बात चली जाएगी। कौन नाली का कीड़ा बता रहा था और कौन क्या कह रहा था और सब मंत्रिमंडल में बैठे हुए हैं, किस किस ने क्या क्या कहा है।
नहीं उस पर भी डिबेट हुई थी।
नहीं, मैं वही कह रहा हूं कि अगर आप उस पर डिबेट कराना चाहते हैं तो उस पर कर लेते हैं।
ठीक है जी,
आज का मुद्दा यह है कि देश की जनता ये जानना चाहती है मोदी जी आपने राजस्थान के लिए क्या किया है, उसका बताइए ना मुझे।
ठीक है, मैंने नहीं, क्योंकि क्योंकि देखिए हमारा न्यूज चैनल है तो खबर का लेना हमारा हमारा प्रोगेटिव है। मैं अतुल अंजान, अतुल अंजान, अतुल अंजान से रिएक्शन लेता हूं। अतुल अंजान, आप राजनीति के प्रोधा है, डू यू थिंक कि कहीं ना कहीं चाहे कुछ भी हो ऐसे बयानों से बचना चाहिए? This is uncalled for.
देखिए, बचना चाहिए या नहीं बचना चाहिए ये बोलने वाले व्यक्ति के ऊपर निर्भर करता है। लेकिन भारतीय राजनीति में मैं आपसे कहूं कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के तीन संघ प्रमुखों ने हर बार जब दशहरे के दिन वो भाषण करते हैं, उन्होंने ये कहा कि महिलाओं को समाज में नहीं आना चाहिए, राजनीति उनका काम बच्चा पैदा करना है, घर देखना है, खाना बनाना है, सास ससुर की सेवा करना है, सब परिवार को संभालना है, इसके अलावा कुछ नहीं है।
किसने कहा? मैं आपत्ति करता हूं, ये झूठ बातें हैं।
ये हमेशा से उनका डिस्कोर्स करता रहता। नहीं नहीं, मैं, अरे मैं
बिल्कुल नहीं कहा गया। कहां कहा गया ये
Sambit 20 सेकंड
झूठ नहीं, आप उठाकर,
दिखाइए आप, कहां कहा गया कि
दीजिए।
और वैसे ही वैसे ही शेष बात है जैसे शेषाद्री जी ने, नहीं नहीं, ये ये सुन लीजिए, देवव्रत जी ने कहा, ये देवव्रत जी ने कहा है, गोलवलकर जी ने कहा, न मुझे शर्म नहीं आनी है, गोलवलकर जी ने है।
महिलाओं का काम बच्चा पैदा करना है? कौन से सरसंघ चालक ने कहा है? आप यहां झूठ बोल रहे हैं, आप भी उनका समर्थन कर रहे हैं, आपको शर्म आनी चाहिए ऐसी बात करने से। बिल्कुल आप दिखाइए यहां पे कहां का शेषाद्री जी ने कहा है।
ये पांचजन्य के 1956 के अंक में पढ़ लीजिए, 1956 के पांचजन्य के 1956 के, अरे सुनिए ना, 1956, नहीं नहीं, 1956 के पांचजन्य के दश, दशहरा के अंक में पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए गोलवलकर जी का भाषण।
बिल्कुल नहीं कहा देवव्रत जी ने ऐसा, ये बिल्कुल आपत्तिजनक है और ये झूठा बयान है जो आप यहां दे रहे हैं। महिलाओं को बच्चा पैदा करने का मशीन ये आप लोगों की सोच हो सकती है। अमित जी, मुझे बहुत आपत्ति है इस प्रकार के झूठे बयानों से, और एक तो ये समर्थन कर रहे हैं कांग्रेस का, वसुंधरा जी के खिलाफ दिए गए बयान का
मैं कोई बात नहीं
संबित, आप
समर्थन कर रहे हैं, इनको
करता, मैं
आपत्ति
भी शर्म आनी चाहिए।
मैं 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 कोई समर्थन नहीं कर रहा हूं
दर्ज करा लीजिएगा, पहले 20 सेकंड दे दीजिए अतुल अंजान को, फिर आप
मैं जवाब देता हूं,
ना। और आपके हमारे प्रधानमंत्री, हमारे प्रधानमंत्री जब सो, सोनिया गांधी को जर्सी गाय कहते हैं तब आप बहस नहीं करते हैं, तब वो गलत हो जाता है या सही हो जाता है, आपके मुंह में तब बर्फ जम जाती है।
बोलिएगा 20 सेकंड। जवाब संबित पात्रा,
हमसे बात कर रहे हैं,
मैं इसका जवाब देता हूं, मैं जवाब देता हूं।
संबित पात्रा जवाब अतुल अंजान की बात का।
बात करना चाहते हैं, और उसका काउंटर में कहते हैं कि प्रधान कि सोनिया गांधी ने गुजरात के,
देखिए कितना आश्चर्य का विषय है, आपने यहां पर, आपने यहां अतुल अंजान जी से पूछा कि जो कहा अशोक गहलोत जी ने वो ठीक कहा या नहीं। अशोक गहलोत जी के उस बयान का समर्थन करते हुए नजर आ रहे हैं यहां पर अतुल अंजान जी।
वो मैं कहने वाला हूं, अभी कहने वाला हूं, मैं अभी कहने वाला हूं, कह दिया मैंने, मैंने
तो क्या हो गया, वो तो उनकी मर्जी है, बाकी भी लोग ऐसा ऐसा कह रहे थे।
अतुल जी अब आप रुकिए,
अरे शर्म आना चाहिए इस बात का कि अतुल अंजान जी ऐसे घटिया बयान का, इस प्रकार के निर्लज बयान का समर्थन कर रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, मैं बोल रहा हूं,
मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं।
कितना फ्रस्ट्रेट।
मैं घटिया नहीं मानता।
है ये लोग, आप सोचिए।
मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, मैं ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूं, मैं आप दोनों के पास ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूं। आप देख रहे हैं aar paar, क्या वाकई इसीलिए तलखी बढ़ गई है? एक तरफ से बजरंगबली को दलित बताया जा रहा है, दूसरी तरफ से वसुंधरा राजे के लिए आपत्तिजनक बयान दे रहे हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अशोक गहलोत। क्या वाकई तलखी इसलिए बढ़ गई है क्योंकि ये 2019 के लिए संदेश है, इसीलिए ये हाई पावर पॉलिटिकल ड्रामा देखने को मिल रहा है। अंतराल के बाद जोरदार बहस लाइव। Welcome back, आप देख रहे हैं देश का number one debate show aar paar. Sambit Patra, 30 second में आपको देता हूं, ब्रेक से पहले आप अपनी बात को कंप्लीट कर रहे थे, फिर अतुल अंजान और जफर सरेशवाला। क्विकली संबित पात्रा। संबित,
देखिए, मैं सिर्फ हाथ जोड़ के इतना ही कह रहा हूं, राजनीतिक रूप से आप कोई भी सवाल हमसे मैं मैं इतना ही कह रहा हूं अमीश भाई कि राजनीतिक रूप से आप कोई भी विकास रिलेटेड सवाल हमसे पूछिए, मैं यहां आंकड़ों के साथ बैठा हूं, जवाब दूंगा। मगर किसी मुख्यमंत्री के लिए और खास करके एक महिला मुख्यमंत्री के लिए इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करेंगे आप कि कमर से नीचे झुक करके पटाने की कोशिश कर रही हैं और उस पर भी अब माफी नहीं मांगेंगे। और दूसरे लोग यहां पर अभी अतुल अंजान जी कह रहे थे तो क्या हो गया, दूसरे भी तो ऐसा कहते हैं।
ठीक है,
इस प्रकार से आप यहां पर प्रोटेक्शन देने की कोशिश करेंगे।
अतुल अंजान जवाब, ठीक है, अतुल जी का मौका है।
दूसरी बात मैं यहां कह रहा हूं, केवल पहली बार नहीं, यहां राजस्थान में राजस्थान में तीन कैबिनेट मिनिस्टर तीन कैबिनेट मिनिस्टर कांग्रेस पार्टी के जेल के अंदर हैं।
अतुल जी, संबित जी आपका हुआ, अतुल अंजान आपका वक्त है।
तीन कैबिनेट मिनिस्टर जेल के अंदर हैं कांग्रेस पार्टी के रेप के चार्ज के ऊपर।
ठीक है अतुल अंजान, मेक your point.
मदरीना, रामलाल जाट, ऐसे तीन कैबिनेट मिनिस्टर जेल के अंदर हैं और आप यहां महिलाओं के सम्मान की बात करते हैं।
ठीक है अतुल अंजान, आप अपनी बात रखिए जी। ठीक है अतुल अंजान, आपका वक्त है।
राजस्थान से केंद्र सरकार में मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, हमारे प्रधानमंत्री जी ने चुना था। वो पहला व्यक्ति जो राजस्थान से लोकसभा का सदस्य, वो उसके खिलाफ बलात्कार का मुकदमा ही नहीं, जेल में ही नहीं रहा, जिला सत्र न्यायालय में चल रहा, उसको कैबिनेट में रख लिया।
नहीं, मैं चैलेंज करता हूं, कौन सा नहीं नहीं मैं नहीं नहीं कोर्ट से तो उनको क्लीन चिट दिया गया, सुप्रीम कोर्ट तक से क्लीन चिट मिला उनको।
कोई बात नहीं, हटाइए, जाने दीजिए। और मैं चल पर नाम बताऊं, न न सुप्रीम कोर्ट,
ये निहाल
आप बता दीजिए,
न न न न
सिंह की बात कर रहे हैं।
सुप्रीम कोर्ट तो राहुल गांधी का केस भी गया था, सुप्रीम कोर्ट में राहुल गांधी जी का भी रेप केस गया था, सुकन्या देवी का केस, उनको भी वहां से उनको भी वहां से वर्डिक्ट मिला।
सुप्रीम कोर्ट से पहले, न न जब वो सुप्रीम कोर्ट में नहीं था, न न जब सुप्रीम कोर्ट, अरे छोड़िए, झूठ मत बोलिए, जब वो न न जब वो जब वो जब नरेंद्र मोदी जी ने उनको अपने मंत्रिमंडल में रखा था तब वो उनके खिलाफ मुकदमा चल रहा था।
नहीं, क्यों क्यों छोड़ दे, क्यों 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 छोड़ दे? जो हकीकत है, आप जिस व्यक्ति की बात कर रहे हैं, क्या उसको क्लीन चिट नहीं मिला?
न न हकीकत कुछ नहीं है, सारे बलात्कारियों का ये साक्षी महाराज क्या है, इसके खिलाफ कितने मुकदमे चल रहा है, ये कितने मुकदमे
कोई मुकदमा नहीं चल रहा था, आपको पता नहीं है। उस समय भी उस समय भी
नहीं पर नहीं, देखिए ऐसे
चल रहे हैं, कितने
राजस्थान हाई कोर्ट से
किसी पे आरोप नहीं लगाना चाहिए।
मुकदमे साक्षी पर
क्लीन चिट मिल चुका था
साक्षी महाराज, साक्षी
चल रहे हैं?
किसी
ये जो
महाराज पर कोई रेप
प्रकार का।
कनका चौक,
का आरोप नहीं है। अतुल अंजान जी, साक्षी महाराज पर कोई रेप का आरोप नहीं है। अब रिएक्ट करना चाह रहे थे जफर सरेशवाला, मैं उनको भी मौका दूंगा, लेकिन एक अंतराल के बाद आ रहा हूं। जफर सरेशवाला आप ही के पास सीधा देख रहे हैं aar paar. आलोक शर्मा, जफर सरेशवाला काफी देर से, मैं उनके पास भी जाऊंगा। आचार्य प्रमोद कृष्ण भी काफी देर से नहीं बोले, उनके पास भी जाऊंगा। जफर सरेशवाला, मेरा बड़ा पॉइंटेड सवाल है, प्रधानमंत्री कामदार और नामदार की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ कांग्रेस के नेता प्रधानमंत्री के परिवार पे वार कर रहे हैं, और अभी अशोक गहलोत ने जो बात बोली, क्या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं हर तरफ से सेल्फ गोल है?
जफर।
हाँ देखिए देखिए कांग्रेस पार्टी ने जो सबसे पहले जो कहा था चाय वाला, उनके जो बहुत वरिष्ठ आदमी ने 2014 में, और वो एक सेल्फ गोल था। उसके बाद बार बार कांग्रेस पार्टी, जैसा अभी शशि थरूर साहब ने कहा कि ये मुल्क में जवाहरलाल नेहरू साहब की वजह से एक चाय वाला प्रधानमंत्री बन गया, और फिर ये महाराष्ट्र, यानी ये बाकायदा कांग्रेस पार्टी जो है लूज बॉल देती है मोदी साहब को, जिससे वो पार्लियामेंट पेविलियन के बाहर ले जाते हैं। लेकिन मेरा, मेरी बात दूसरी है अमीश जी, ये सब ठीक है, असल जो वोटर है वो तो जब वोट करने जाएगा बूथ पे, और आज ऑलरेडी हो गया है
जी। जी।
मध्य प्रदेश में, वो तो सिर्फ ये देखेगा कि मेरी जिंदगी अभी जो है उसको बेहतर कौन कर सकता है या जो है उससे खराब कौन कर पाएगा।
ठीक है।
इसके अलावा मैं नहीं समझता कि वोटर किसी और बात में आएगा। ये सिर्फ इलेक्शन के लिए ठीक है, लेकिन वोटर जो वोट देता है वो ये सब चीजों से ज्यादा अनजाता नहीं है, वो रियल इश्यूज को देखता है और उसी पर वो वोट करेगा और कोई चीज उसके दिमाग में नहीं होगी। और आज ऑलरेडी हो गया है, थोड़े दिन में हमें पता चल जाएगा, दूध का दूध और पानी का पानी सबका पता चल जाएगा, किसकी कौन सी चीज काम आई या नहीं आई।
ठीक है। ठीक है। ठीक है, आलोक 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 शर्मा। जी, आलोक शर्मा, चाहे कामदार और नामदार की लड़ाई हो, चाहे हनुमान जी दलित थे वो हो, चाहे अशोक गहलोत का बयान हो, क्या आपको लगता है ये पूरा, आलोक शर्मा, ये पूरी लड़ाई असल में 19 के लिए है, इसलिए तलखी इतनी बढ़ गई है हर तरफ, हर तरफ से?
देखिए, जहां तक बात, देखिए मैं समझता हूं जब से मोदी जी आए हैं, मोदी जी का 2013-14, दो हज़ार, 2013-14 का जो चुनाव शुरू हुआ, मोदी जी के आने के बाद से तल्खी हम ज़्यादा देख रहे हैं।
लेकिन आप, आपकी तरफ से थोड़ी ज्यादा है क्योंकि आप पे प्रेशर ज्यादा है जीतने का, नहीं जीते तो कुछ नहीं हाथ पल्ले।
आप भी टीवी पे, हम भी टीवी पे हैं एक बरसों से। मुझे लगता है कि जिस तरह से व्यक्तिगत आरोप बढ़े, केरला में गए तो सोमालिया से तुलना, बिहार में गए तो डीएनए पूछ लेना, यूपी में गए तो वहां पर ईद और दिवाली कर देना, शमशान कब्रिस्तान कर देना।
सर मणिशंकर अय्यर बीजेपी में थे, नरेंद्र मोदी के साथ हैं, शशि थरूर मोदी जी नरेंद्र मोदी के साथ हैं, बताइए ना।
सर एक मिनट सर, सर एक मिनट सर, मुझे या तो मुझे बोल लेने दीजिए अमीश जी, आप ही बोल लीजिए, मैं चुप बैठ जाता हूं।
विलास मुत्तेमवार मोदी के साथ हैं। नहीं, चुप नहीं बैठना, सवाल का जवाब दीजिए। आप कह रहे तलखी 2013 से बढ़ी,
नहीं नहीं भाई, आप कांग्रेस का प्रवक्ता 20 मिनट के बाद बोलने लगता है, बीच में कूद पड़ते हैं। आप बोल तो लेने दीजिए, आप अपना सवाल पूछ लीजिए या तो पहले आप सवाल पूरा पूछ लीजिए, मैं फिर उत्तर दूंगा।
बोली, सवाल पूछा ना मैंने, सवाल पूछ लिया मैंने कि आपकी तरफ से तलखी थोड़ी ज्यादा बढ़ गई है, आप तो मुख्यमंत्री की कमर तक पहुंच रहे हैं।
मैं वही कह रहा हूं, अब मैं उत्तर दे रहा हूं तो उस उत्तर को सुन लीजिए ना जरा। अरे भाई, आप उत्तर सुनेंगे?
हाँ बताइए, 40 सेकंड दीजिए।
मोदी जी ने किस किस के लिए क्या कहा है मैं गिनवा दूं क्या सब? मनोहर लाल खट्टर ने क्या क्या कहा है गिनवा दूं जरा? अच्छा नहीं लगेगा। हनुमान जी की जात ढूंढते घूम रहे हैं लोग, वो अच्छा नहीं लगेगा।
अच्छा, पूरा मैथमेटिशियन बन के आए हैं।
मैं फिर मुद्दे पर आना चाहता हूं कि मोदी जी वास्तव में कामगार हैं।
अच्छा, ओ
मोदी जी बहुत बड़े कामगार हैं। सत्तावन रुपए पे डॉलर छोड़ा था, पचहत्तर पे पहुंचा दिया।
चौवन रुपए पे पेट्रोल छोड़ा था, नब्बे पे पहुंचा दिया। तीन रुपए का प्लेटफॉर्म टिकट था, बीस रुपए पे पहुंचा दिया। मोदी जी ने मात्र सौ स्मार्ट सिटी का वायदा किया था, पांच सौ बना दी मोदी जी ने। मुझे लगता है मोदी जी से बड़ा कोई कामगार नहीं रहा है आज तक।
तो ये बातें बोली ना सीपी जोशी को
अमीश जी जरा
धारा
बोलने के लिए,
मौका दीजिएगा,
370 चार बार हटा दी है उन्होंने।
अशोक गहलोत को ये बातें बोली बोलने के लिए।
किसानों का सुसाइड रेट डबल हो गया है, तीन हजार से ज्यादा बार बॉर्डर पर सीज फायर का वायलेशन हो गया है, छियालीस परसेंट शहादत बढ़ गई है।
ठीक है, ठीक है, संबित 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 रिबटल, संबित रिबटल, संबित बीस सेकंड,
मैं समझता हूं पूरी तरह से मोदी जी से बड़ा कोई भाषणवीर नहीं रहा है।
ठीक है, संबित बीस सेकंड, बीस सेकंड, संबित पात्रा बीस सेकंड।
भाषण फुल है, बाकी सब गुल है।
मैं उत्तर देता हूं। ठीक ठीक है। देखिए अमीश भाई, आपका जो मूल प्रश्न है कि क्या तलखियां बढ़ गई हैं और नामदार और कामगार। देखिए अमीश भाई, आप भूल जाइए कौन भाजपा का है और कौन कांग्रेस पार्टी का है। सदियों से एक लड़ाई चल रही है, गरीबों और अमीरों के बीच की लड़ाई। जो गरीब आदमी होता है ना, चाय बेच करके संघर्ष करके आगे बढ़ता है, तो उसको ये जो लुटियंस दिल्ली है, जो एक लॉबी है, सर मैं आपके बीच में बोल रहा था क्या?
अरे भाई गरीबी रेखा है जरा साढ़े चार साल में गरीबी रेखा जरा तय कर दी हो तो बता दीजिए उसको। भाषण तो बहुत देते हैं आप गरीबी पर। नहीं नहीं, मुझे केवल ये बताइए क्या पेट्रोल के प्राइस बढ़ने से गरीब को फायदा हो रहा है क्या?
आप देख लीजिए जरा तलखी किसकी कर, ये ऐसे क्यों चिल्लाते रहते हैं, ये ऐसे ये ऐसे क्यों होते रहते हैं भैया?
नहीं, गैस का सिलेंडर की कीमत बढ़ने से गरीब को फायदा हो रहा है क्या?
हिंदी फिल्म की विलियन की तरह क्यों चिल्लाते रहते हैं ये भैया? अमीश भैया, मैं तो इसके बीच में चिल्ला नहीं रहा था,
अरे भाई बताइए ना मुझे,
आलोक जी,
ये ऐसे
क्या लग रहा है
आलोक जी,
क्यों हो रहे हैं भैया?
आपको कि गैस का सिलेंडर की कीमत बढ़ने
इनको पानी पिलाओ
ओके,
से
जरा, शांति से
आचार्य प्रमोद
गरीब का फायदा
बैठाओ इनको।
कृष्णम भी कुछ कहना चाहते हैं।
अरे बैठ जाओ भैया, शांति से बैठो, चिल्लाओ मत ऐसे, ठीक है?
हो रहा है?
ठीक है, ओके, संबित बोलिए
नहीं नहीं, बैठे हैं
बैठो बैठो
बीस second.
हम तो शांति से, लेकिन मुझे केवल ये बता दीजिए गरीब का फायदा कहां
बैठो बैठो बैठो, मैं कंप्लीट कर लूं फिर आप चिल्लाना।
Sir sir
देखिए
हुआ है?
sir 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 hold on,
नोटबंदी से गरीब का फायदा हुआ है
तो
sir hold on.
क्या?
शांति से नहीं बैठो ना, मुंह भी बंद करके बैठना
Alok ji
बेरोजगारी से गरीब का
होता है ना, ऐसे मत चिल्लाओ।
आप बोले ना डेढ़ मिनट, आलोक जी आप बोले ना डेढ़ मिनट,
फायदा हुआ है क्या? उन्नीस हजार जो उद्योग बंद
अमीश
अब संबित पात्रा
हो गए उससे गरीब का फायदा हुआ
भाई ये क्या हो रहा है?
को बीस सेकंड दीजिए।
है क्या?
अमीश भाई ये क्या हो रहा है? ये कि नॉन स्टॉप क्यों चिल्लाया जा रहा है?
संबित बीस सेकंड, आचार्य प्रमोद कृष्णम फिर।
हाँ देखिए अमीश भाई, ये सदियों की लड़ाई है, ये सदियों की लड़ाई है, गरीबों और अमीरों की लड़ाई है। जब जब जिनको लगता है कि ये सत्ता उनकी बपौती है, ये रजवाड़ा चल रहा है, मोतीलाल नेहरू जी से राहुल गांधी तक ये एक परिवार का सत्ता है हिंदुस्तान।
जी
जब उनकी सत्ता जाती है तो ऐसा लगता है कि जल बिन मछली वाली हालत होती है।
जी ठीक है,
तू मौत का सौदागर है, तू नीच है, तू जाके चाय बेच, तू कॉकरोच है, तू स्कॉर्पियन है, शिवलिंग पे चप्पल मारेंगे, इस प्रकार की सारी गालियां कांग्रेस देगी।
ओके, आचार्य प्रमोद कृष्णम
देखिए अमीश भाई, याद रखिए, इस लड़ाई में गरीब की ही जीत होगी।
ठीक है।
ये गरीबों की ये गरीबों की ही सरकार है, गरीबों की जीत होगी।
कांग्रेस के स्टार प्रचारक प्रमोद कृष्णम जवाब देंगे संबित पात्रा में। जी तीस सेकंड संबित, आचार्य प्रमोद कृष्णम जी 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 आचार्य जी बोलिए, आपका वक्त है।
गरीबों के घर में सिलेंडर पहुंचाना, गरीबों के घर में इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाना, गरीबों के लिए सड़क बनाना, गरीबों के लिए निरंतर खड़ा होना, उनके पॉकेट तक, उनके अकाउंट तक डायरेक्ट बेनिफिट
चुप तो हूं।
संबित हो गया, हो गया, जवाब हो गया, संबित हो गया, हो गया, मैंने बीस सेकंड दिए थे, आपने चालीस सेकंड ले लिए।
ट्रांसफर के माध्यम से पैसा पहुंचे, इस सब विषय को लेकर भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी नामदार
जवाब आचार्य प्रमोद कृष्णम।
देखिए amish devgan जी, मुझे मुझे सिर्फ इतना कहना है कि हनुमान जी भगवान शिव के रुद्र अवतार हैं और जब हनुमान जी का अवतार हुआ था तब जाति व्यवस्था नहीं थी, करोड़ों साल पहले।
नहीं कामदार बन के काम कर रहे हैं। अरे सत्तर साल दिए इनको अमीश भाई, सत्तर।
नहीं, ये तो कामगार पे बोल रहे थे, आप हनुमान जी पर आ गए।
योगी योगी मैं मैं इसलिए कि हनुमान जी के भक्तों का, करोड़ों भक्तों का, हनुमान जी के प्रति करोड़ों लोगों की श्रद्धा है, उनका अपमान किया योगी जी ने, माफी मांगनी चाहिए बीजेपी को भी और योगी जी को भी।
और अशोक गहलोत को
दूसरी बात, अशोक गहलोत ने अगर गलत कुछ कहा है तो मैं उनके पक्ष में, सुनिए सुनिए भाई, अशोक गहलोत जी की बात पे कितनी बार बात करोगे?
कहा तो है, स्क्रीन पर है।
अगर उन्होंने कुछ कहा है तो वो उसका जवाब वो देंगे।
ठीक है, ठीक है,
मैं हनुमान जी का भक्त हूं, मुझे बड़ा कष्ट पहुंचा है।
ठीक है, ओके रामकृपाल जी, जी फाइनल वर्ड।
हनुमान जी को जात पात के नाम पर इस तरह राजनीति में घसीटना बीजेपी का बहुत बड़ा गुनाह है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक, ठीक है, रामकृपाल जी।
मैं सिर्फ एक बात कहूँगा गहलोत जी को <clears throat> मैं बहुत एक गंभीर और एक गरिमामय व्यक्तित्व के रूप में उनको जानता रहा हूँ।
नहीं, दलित शब्द गाली है क्या?
मेरा इतना कहना है कि ऐसे मौक़ों पर एक हल्की बात कह के गहलोत जी ने जो अपने अपनी कमाई की थी, बहुत हद तक उसमें उन्होंने सेध मतलब एक तरह से उस पर उसमें कमी आई है।
जी। जी।
और किसी भी नेता को अपनी वोट के चलते अपनी गरिमा से समझौता नहीं करना चाहिए, हमेशा उसका ध्यान रखना चाहिए।
शुक्र जी। शुक्रिया शुक्रिया। फ़िलहाल आर पार में इतना ही, मैं इस डिबेट को ही वाइंड अप करता हूँ।